तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल A.J classes में। फर्स्ट फेज़ ख़त्म हो गया, ठीक है, और अब यहाँ एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि क्या मेरिट रह सकती है, ठीक है, मेरिट क्या रह सकती है। अब जैसे कि आपको पता है कि यूट्यूब पे बहुत बड़े-बड़े ज्ञानी बैठे हुए हैं जो इस मेरिट को बता रहे हैं कि 280 जाएगी, 290 जाएगी, कुछ तो बता रहे 300 प्लस भी जाएगी, ठीक है। और जो पढ़ने वाला स्टूडेंट है वो बड़ा डिमोटिवेट है, पेपर अच्छा दे के आया पर डिमोटिवेट है कि यार मैं भी इतना ही कर रहा हूँ, वो भी उतना ही कर रहा है, जो जिसने 2 महीने पढ़ा है वो भी उतना ही कर रहा है, जिसने 2 साल किया है उस वो भी उतना ही कर रहा है, तो हमारा नंबर कैसे आएगा? ये बड़ा सोचने वाली बात है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे UPSI के कट ऑफ पे। फर्स्ट स्टेज है और हो ख़त्म हो गया है, थोड़ा सा जल्दी है पर एक आइडिया लग सकता है जितने लोग पहले फेज़ में पेपर देने तो उन्हें क्या करना चाहिए, तैयारी करनी चाहिए नहीं तो करनी चाहिए, क्योंकि रेस भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और यदि आप अच्छा एग्ज़ाम निकाल देते हैं और आप रेस से बाहर हो जाते हैं तो फिर उससे बुरा कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे UPSI के कट ऑफ पे हम लोग थोड़ा बात करेंगे और देखेंगे कि हाँ सच में क्या, अ, <clears throat> पेपर इतना सरल है। अब देखो यहाँ पे थोड़ा कंपेयर करूँगा, <clears throat> सॉरी, जिस व्यक्ति ने 2 महीने तैयारी की है, जिस व्यक्ति ने 2 साल तैयारी की है, दोनों में मेजर पॉइंट होते हैं, जाहिर सी बात है। इस बंदे, ये जो बंदा होगा यहाँ पर इसकी एक्यूरेसी मैटर करेगी और यहाँ पर जो बंदा होगा उसकी भी एक्यूरेसी मैटर करेगी। और मैं ये संभावना लगा सकता हूँ जो 2 साल से प्रैक्टिस कर रहा है उसकी जो एक्यूरेसी होगी वो जाहिर सी बात है इससे तो बहुत ज़्यादा होगी। यदि ये 60 होगा तो उसका 80 होगा, जाहिर सी बात है। और यहाँ पर सिलेक्शन इसी बेस पे होगा, एक्यूरेसी। यदि आपकी एक्यूरेसी बहुत सही जा रही है और आपने वो क्वेश्चन गलत नहीं किए हैं जो 80% स्टूडेंट सही करता है, तो जाहिर सी बात है आपका सिलेक्शन यहाँ होने वाला है। क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि 80% स्टूडेंट तो वो क्वेश्चन सही करेगा पर वो क्वेश्चन नहीं कर पाएगा जो 20% स्टूडेंट कर पा रहा है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है जहाँ पेपर थोड़ा सा टफ होगा वहाँ पर परेशानी होगी। अब ये जो है कि जितने भी स्टूडेंट पेपर दे के निकल रहे हैं वो बोल रहे हैं 120, 125, 130। एक्चुअली क्या है, यहाँ पर थोड़ी सी साइकोलॉजी काम करती है। यदि किसी एग्ज़ाम में आप एग्ज़ाम दे रहे हैं और पहली बात तो माइनस मार्किंग नहीं है, 160 क्वेश्चन सभी अटेम्प्ट कर रहे हैं तो सबको ये भ्रम है कि सभी क्वेश्चन उसके सही हैं, पहला भ्रम।
दूसरी चीज़, जब आप पेपर देने, जब पेपर आप देते हो, दे के निकल रहे होते हैं, और यदि आप पेपर में दस, बीस, पचास क्वेश्चन पचास क्वेश्चन यदि एक्यूरेट सही कर ले जाते तो उसको भ्रम हो जाती है कि पचास नहीं, मेरे सौ क्वेश्चन सही है। कि जब पचास मैंने बढ़िया से करे हैं तो सौ भी, बाकी के पचास भी मैंने अच्छे से ही किया होगा, एक्यूरेट हो गए। ठीक है, समझना मेरी बात को। यहाँ पर एक भ्रम आ जाता है बच्चे के मन में, क्योंकि उसके दिमाग में एक पॉजिटिव साइन बन जा रहा होता है। ठीक है कि हाँ भाई मैंने तो क्वेश्चन एकदम सही किए हैं, जब मेरे इतने क्वेश्चन सही है यार तो मेरा तो सिलेक्शन होना ही है। जबकि वो इस फील्ड में थे ही नहीं, मतलब इस दौड़ में थे ही नहीं, क्योंकि उन्हें लग रहा था यार ये यूपीएसआई का एग्ज़ाम है, ये तो पसीने निकाल देगा। पर जब इन्होंने पेपर देखा और यानी उनको एक्सपेक्टेशन थी कि मैं 20, 25, 30 क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन भी सही नहीं कर पाऊंगा, और वहाँ पर वो एक ही झार में यानी एक ही साथ 50 क्वेश्चन जब एक्यूरेट कर देते तो उनके मन में भ्रम बैठ गया कि यार अब तो हो जाएगा। हाँ जाहिर सी बात है यार कि 50 क्वेश्चन तो कोई भी बंदा सही कर आएगा। सिलेक्शन किसका होगा, अब ध्यान सुनो। यहाँ पर जो 80 परसेंट स्टूडेंट है ना, मैं आपको बता रहा हूँ, और यही रहने वाला, यहाँ पर जो 80 परसेंट स्टूडेंट है ना, वो पता है कहाँ पर रिलाई करेगा? वो रिलाई करेगा 70 से लेकर 90 के बीच में। 80 परसेंट स्टूडेंट इसी के बीच में फंसा रहेगा, कोई इससे डाउन भी रहे, इससे ऊपर नहीं होगा। क्योंकि दो महीने की तैयारी, छः महीने की तैयारी और दो साल की तैयारी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है मेरे भाई, बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। क्योंकि दो महीने का जो स्टूडेंट तैयारी करके गया, उसने कोई प्रैक्टिस तो की नहीं है, उसने टेस्ट सीरीज पता नहीं दी है नहीं दी है, किस बेस पे गया है, है नहीं। और जो दो साल से तैयारी कर रहा है उसे पता है पेपर को मैनेज कैसे करना है, पेपर में कौन सा क्वेश्चन छोड़ना है, कौन सा क्वेश्चन करना है, तो उसने बहुत समझ बूझ करके पेपर किया होगा, ये मैं मान सकता हूँ। अब ये दो साल भी हो सकता है, ये एक साल के भी स्टूडेंट कोई कोई क्या होता है छः महीने में भी अच्छी एफिशिएंसी बना लेती है। यदि छः महीने लगातार हर दिन यदि उन्होंने छः घंटे पढ़ा है तो मैं बोल सकता हूँ ये एक बेहतरीन स्टूडेंट होगा। ठीक है, दो महीने की अपेक्षा। और जो छः महीने प्रिपरेशन की है, कभी पढ़ा कभी नहीं पढ़ा, कभी छुट्टी मना रहा, कभी शादी जा रहा, कभी ये कर रहा, कभी वो, यदि उस तरीके छः महीने तैयारी कर रहा, मैं उस तरीके वाले कोई स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ, वो सत्तर से नब्बे के बीच में ही रिलाई करेंगे, इससे ऊपर उनका स्कोर नहीं कर चलना है। और मैं फिर बता दे रहा हूँ, आप अभी देख लीजिएगा जब आंसर शीट आएगी तो बहुत सारा स्टूडेंट जो एक सौ अट्ठाईस, एक सौ पंद्रह, एक सौ बीस बोल रहा है ना, वो गिर पड़ के, क्योंकि मैं जहाँ तक जानता हूँ, और एक जो स्टूडेंट है, सीरियस स्टूडेंट है, जिसका लगना है, जिसको पता है कि मेरा सिलेक्शन होगा, वो बकर बकर नहीं करता है, और ना ही वो खड़े होकर के मुआयना करवाता है कि भैया मेरा पेपर ऐसा गया है, वो अपनी चीज़ें नहीं बताता है। ये एक सीरियस स्टूडेंट की पहचान होती है मेरे भाई, इस बात को अपने दिमाग में डाल रखो, ठीक है। और वही बच्चा सेलेक्ट हो जाता है क्योंकि वो छुपा रहता है, छुपा रुस्तम जिसे बोलते हैं, ठीक है।
तो मैं स्टार्टिंग से एक ही बात बोलता आ रहा हूँ, जिस बंदे के 100 प्लस क्वेश्चन सही हैं वो अंदर जा रहा है। और यदि आप श्योर सिलेक्शन की बात करें, जिस बंदे ने 105 क्वेश्चन एकदम सही कर दिए हैं, एकदम 105 क्वेश्चन सही है, मतलब दो सौ पैंसठ, दो सौ सत्तर का स्कोर यदि उसका बन रहा है, तो मुझे नहीं लगता कोई माइक लाल उसको 9534 से बाहर कर सकता है। नहीं हो सकता, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। और अभी मैं ये बात बोल रहा हूँ और ये बात मैं आगे बोलूँगा, और जब आंसर शीट आएगी और जब मेरिट आएगी तब आपको एकदम साफ पता चल जाएगा कि जो एजे बोल रहा था वो एकदम सही है। अब, अब मेरिट की बात करते हैं जो कट ऑफ रह सकती है। यदि आप जनरल हैं, ठीक है, और यदि जनरल है, यदि आप 105 प्लस है तो एकदम श्योर है, यदि आप 100 प्लस भी हैं तब भी आप तैयारी कर सकते हैं। मैंने बोला था, मैं स्टार्टिंग से पिछले छः महीने आठ महीने से यही बोलता रहा हूँ, आपका स्कोर 100 प्लस होना चाहिए यदि आपको सेलेक्ट होना है तो, ठीक है। 100 प्लस क्वेश्चन है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो जनरल 105 में रखूँगा, यदि मैं 103 से 105 रखूँ बहुत अच्छा रहेगा। ई डब्ल्यू एस कुछ बोल रहे हैं, ई डब्ल्यू एस की मेरिट क्या बोलते हैं, ओ बी सी से डाउन रहेगी, ऐसा नहीं होने वाला। ई डब्ल्यू एस की मेरिट भी लगभग यहीं पर 102, 103 के आसपास लगेगी या फिर 100 के आसपास भी लग सकती है। पाँच क्वेश्चनों का मार्जिन, 10 नंबर का मार्जिन आप मान के चलिए। जो ओ बी सी होगा वो लगेगी लगभग पंचानवे से अट्ठानवे के बीच में, ठीक है। ओ बी सी की मेरिट ये लगने वाली है पंचानवे से अट्ठानवे के बीच में। जितने एस सी एस टी मेरे भाई हैं, यदि वो 90 प्लस करके आ रहे हैं तो मेरे हिसाब से उसका सिलेक्शन होना चाहिए, ठीक है, 90 प्लस। यदि आपने आंसर मिला लिए है, कहीं से इधर उधर से मिला लिया, आपको श्योर हो गए एस सी कैंडिडेट की भाई 90 प्लस है, आप अभी से दौड़ना शुरू कर दो, जूते तो बढ़िया से खरीद लो और दौड़ो, मौसम भी बहुत बढ़िया हो गया। उसी प्रकार ओबीसी यदि पंचानवे प्लस तुम जा रहे हो तो 100% है भाई, आप रेस की प्रिपरेशन करो, आपका नाम आने वाला है। क्योंकि आपको भी पता है भाई साहब, मेरिट जो ये रनिंग होगी ना, उसमें रनिंग में भी लड़का बाहर होगा, नो डाउट इसमें रनिंग में लड़का बाहर होने वाला है, ये मान के चलिए। और फिर D B P S T में भी कुछ बाहर होंगे, ऐसा तो है नहीं D B P S T में सभी हो जाएंगे, D B P S T में भी कुछ लड़के बाहर जाएंगे, ये मान के चलिए। तो मैं यहाँ पर ओवरऑल कह सकता हूँ। और हाँ, गर्ल्स की मैं भूल गया, गर्ल्स के लिए यार देखो ये मिला जुला है, सभी लोग आसपास है और सही बोल रहे हैं सभी लोग कि यदि गर्ल्स, गर्ल्स में यदि आप नब्बे प्लस, बानवे प्लस, नब्बे से पंचानवे बीच में, यदि नब्बे से पंचानवे बीच में हैं गर्ल्स तो मेरे हिसाब से श्योर रहिए फिर, ठीक है, श्योर रहिए, कोई दिक्कत नहीं होगी यहाँ पे, कोई भी समस्या नहीं होगी। जो लोग कह रहे हैं कि मेरिट 270 प्लस जाएगी, ठीक है, तो ये संभव नहीं है।
और यदि मैं बोलूँ बहुत हद से हद तक, यदि अभी दो फेज़ बचे हुए हैं, बहुत हद से हद तक यदि ये मेरिट जा सकती है तो ये जा सकती है दो सौ पैंसठ। इससे एक नंबर ज़्यादा ये नहीं जाएगी, इससे डाउन ही रहेगी। और मैं तो कह रहा हूँ, यदि मैं रियल बोलूँ, ये तो मैं एक एक्सपेक्टेशन लेके चल रहा हूँ, यदि मैं रियल बोलूँ तो ये मेरिट और दस नंबर डाउन जाएगी, दो सौ पचपन, दो सौ साठ आठ के आसपास, ठीक है। मगर फिर भी मैं एक ओवरऑल बोल सकता हूँ दो सौ पैंसठ प्लस जो है उस बंदे का सिलेक्शन हो रहा है। और अब निश्चिंत रहिए, तैयारी करिए, जो डॉक्यूमेंट्स है वो तैयार कर लीजिए, दौड़ना शुरू कर दिए, बढ़िया से प्रिपरेशन करिए। और जो आगे वाले फेज़, आने वाले फेज़ है, और जो लोग अभी जिनका हो गया है वो अपना दौड़ वौड़ करें, एक दो दिन रेस्ट मारे और फिर उसके बाद दौड़ की शुरुआत कर दे, बीस तारीख से ही कर दे, धीरे धीरे कर दे, क्योंकि टाइम लगेगा, दस बारह दिन लगेगा उसको रिन्यू में आने में, यानी एक प्लेटफॉर्म में आने पे। फिर उसके बाद क्योंकि भाई पाँच किलोमीटर के दौड़ है, अट्ठाईस मिनट में कवर करना, मगर ये नहीं कि मतलब तुम ऐसे ही तोंद फुला के चले जाओगे। बहुत ऐसे लोग हैं जिनका हैवी वेट होगा तो अभी से वो टहलना शुरू कर दें तो आठ दस दिन में वो हैब जो बॉडी होगी उनकी हैबिचुअल हो जाएगी और फिर अच्छी रेस पड़ने लगेगी, क्योंकि रेस भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। तो मन में बहुत सारे भ्रम, बहुत सारे सवाल आया करते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आने दो, वो जाहिर सी बात है। जो लोग अभी नेक्स्ट फेज़ में देने वाले हैं, सेकंड में थर्ड में देंगे, उनके लिए क्या है, आ, मैं यही बोलूँगा कि आपने जितना पढ़ा है आप अपने पढ़े पे विश्वास करें और वो क्वेश्चन गलत ना करें जो जनरली हर बच्चा सही करता है। बस उन क्वेश्चनों को गलत मत करना, क्योंकि आप जानते हो वो आप थोड़ा टफ क्वेश्चन भी जब जाएंगे, एवरेज से ऊपर जाएंगे तो आप वो कर देंगे, मगर सरल क्वेश्चन गलत मत करना, नहीं तो वो तुम्हें लात मार के बाहर कर देगा, ये एकदम श्योर है। हर क्वेश्चन को बहुत अच्छे से एनालाइज करके करना, चाहे कोडिंग डिकोडिंग हो, चाहे रीजनिंग का क्वेश्चन हो, जीएस का, हिंदी का हो, और बहुत ज़्यादा समय मत लगाना। क्वेश्चन सरल है, नो डाउट क्वेश्चन सरल है, पर जाहिर बात सरल क्वेश्चन भी टाइम टेक करता है, टाइम लेता है वो सरल क्वेश्चन, है नहीं लगेगा अरे आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा है कि चक्कर में तीस सेकंड चला जाता है, ठीक है, ये होगा ये होगा, नहीं आ रहा छोड़ दो, आगे बढ़ जाओ, ठीक है। ज़्यादा किसी समय किसी भी क्वेश्चन पे, और जैसे अभी पेपर आ रहा है, मुझे नहीं लगता किसी भी क्वेश्चन में आपको बहुत ज़्यादा समय देना चाहिए, बहुत ज़्यादा समय ना दीजिए, बहुत ज़्यादा एक मिनट हर सवाल के लिए, ठीक है। 160 सेकंड, 160 मिनट है, ट्राई करिएगा पहला जो राउंड हो वो 100 110 मिनट में हो जाए, लास्ट के 10 मिनट में आप पेपर को एक बार ओवरव्यू कर लीजिए और जो क्वेश्चन बच जाए उसको अंधी मारिए और ख़त्म करिए। पूरे पूरे 160 क्वेश्चन करके जाना है। नॉर्मलाइजेशन का उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन बेसिक बे, क्या बोलते हैं, शिफ्ट की बेस पे पड़ता है। और यदि मैं मान लेता हूँ निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा तो बहुत ज़्यादा एक नंबर, डेढ़ नंबर, बहुत हद से हद दो नंबर, एक क्वेश्चन मान लीजिए ढाई नंबर, इससे ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। तो ये नहीं सोचो कि तीस तीस नंबर का वेरिएशन, एक बच्चा पता नहीं कल मुझसे बता रहा सर क्या बोले नॉर्मलाइजेशन में फिर कहीं बहुत ज़्यादा वेरिएशन तो नहीं आएगा पच्चीस तीस नंबर, अरे नहीं मेरे भाई, क्योंकि पेपर का लेवल आप देखकर पेपर को बहुत बैलेंस पेपर बनाया गया है, ठीक है, ये एसआई का ही पेपर है मेरे भाई। मैं आपको पहले ही कह रहा था, जो लोग कह रहे थे कि तीरंदाजी पेपर आएगा, पिछले साल से टफ पेपर आएगा, मैंने आपको पहले ही बता दिया इस बात को। यदि ये टफ पेपर देंगे, पेपर में बच्चा ही सेलेक्ट नहीं कर पाएंगे। और इनकी यही मंशा है कि भाई साहब पेपर हल्का रखो, जिससे कम से कम इनको बच्चे मिल पाए, क्योंकि दस हज़ार लड़का है ना, तो इनको बच्चा भी तो लेना है, है नहीं। तीन चार गुना बच्चा लेंगे, ढाई गुना भी ले सकते हैं, चार गुना, उनको वो तो उन पर डिपेंड करता है कि वो कितना बच्चा लेना चाहते हैं। ठीक है, सारी बातें हो गई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आराम से प्रिपरेशन करिए, प्रैक्टिस जितना हो सके करें, हिंदी में अच्छे से मेहनत करें और रीजनिंग देखें, मूल विधि को भी अच्छे से देख के जाएं, जिससे वहाँ पर आपको कुछ नया ना लगे। ठीक है, बाकी चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। शेयर करें भाई, इस वीडियो को शेयर करें, जिससे बच्चा जो है वो अभी भी भ्रम में ना रहे, तैयारी करे अपनी रनिंग वनिंग की। ठीक है, फिर से ओवरऑल मैं बोलूँगा, अभी यदि आप मोटा मोटा लेके चलेंगे नब्बे से सौ के बीच में जितने भी स्टूडेंट हैं, general, OBC, SC, ST, कुछ भी, ईडब्ल्यूएस, गर्ल्स, सब रेस की तैयारी करें, सब के सब। नब्बे से नीचे हैं तो थोड़ा बहुत समस्या, मगर ये भी नहीं कि होगा नहीं, हो सकता है। ठीक है, वो हो सकता है क्योंकि मेरिट खेल करती है, कुछ भी कर सकता है, नॉर्मलाइजेशन भी फैक्टर है, कुछ भी हो सकता है। पर अभी आप नब्बे से ऊपर है तो आप अपनी तैयारी करिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। इस वीडियो में इतना ही, thank you so much. Video पसंद आए तो लाइक करो भाई साहब, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you so much.